कि हेलो फ्रेंज प्रेंज मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है आज हम सीखेंगे जैन सेटर के लिए ये डीजैन इस तरह से बन क्या था फ्रेंज से आपको इसा भी दो कला इसमें यूज कर सकती हैं दो रोकाय डिजैन आये सीखते हैं आप इसको फुल स्वेटर में भी अपलाई कर सकते हैं और हाफ स्वेटर में भी अपलाई कर सकते हैं आये सीखते हैं बॉडर पट्टी बनाने के बाद चार रो हमने पूरी सीधी सीधी बना के कम्प्रीट कर लेनी है इसके बाद हमने सेकंड कलर यूज़ करना है सेकंड कलर से हम दो रो बना लेंगे एक पूरी सीधी और एक रो पूरी उल्टी बना लेंगे एक रो हमारी complete हो चुकी है बॉर्डर पट्टी बनाने के बाद चार रो हमने basic color से बनाना है इसके बाद हमने second color यूज़ करना है second color से 2 रो हमने एक पुरी सीधी और एक रो पुरी उल्टी बना के complete कर लेंगे यहां पर हमारी सेकंड रो भी कंप्लीट हो चुकी है थर रो में हमने डीजैन स्टार्ट करना है तो पहला ऐस्टा फंदा इसको हमने सीधा बना लेना है अब यहां पर हम तीन फंदे के वापस तीन फंदा बना लेंगे एक पर ऐसे लेंगे दागा आगे की तरफ घुमाएंगे यहां पर तीन फंदे के तीन फंदे बन गए है पूरी रो में हमने तीन फंदे के वापस तीन फंदे बना लेने हैं इस तरह से एक पर इस तरह से बनाएंगे आगे तरफ धागा लपेटेंगे फिर एक पर हमने फिर इस तरह से इन तीन फंदों का एक फंदा बना लेना है और तीन फंदों का तीन फंदा बना लेना है साइट वाला फंदा इसको सीधा बना लेंगे डिजाइन की फर्स्ट रो यहां पर हमारी कम्प्लिट हो चुकी है डिजाइन की सेकंड रो इस फंदे को हम उल्टा बना लेंगे ऐस्ता फंदा है यहाँ पर तीन फंदे हैं इन तीन फंदों में हमने दो फंदा पहले उल्टा बना लेंगे इस तरह से दो फंदा उल्टा बनाने की बार यह तीसरा फंदा है इसको छोड़ेंगे पहले और पहले हमने इस फंदे को बना लेना है उल्टा इस तरह से इसको उल्टा बना लेंगे और इसको हमने इस तरह से लेके फिर इस फंदे को भी उल्टा बना लेना है फिर एक फंदा उल्टा बना लेंगे और यहां इस फंदे को पहले बना लेंगे और फिर इसको निकाल के इसको हमने आगे की तरफ से इस तरफ से उल्टे हाथ की सिलाई में रखेंगे और इसको भी उल्टा बना लेंगे पहले हमने इस फंदे को उल्टा बनाना है फिर यहां पर हमने इस फंदे को सेकेंड वाले फंदे को इस तरह से ले लेंगे और फिर इसको उल्टे हाथ की सिलाई में रखेंगे और इसको भी उल्टा बना लेंगे सेकंड हो यहां पर हमारी कमप्टिट हो चुकी है दो रोका डीजैने फ्रेंज से अब इसमें हमने बेसिक कलर से फिर चार रों बना लेना है बेसिक रोक से हम चार कलर सौरी चार लाइन बना लेंगे उसके बाद हमने यही दो रों रिपीट करना है दो रों हमने फिर सेकंड कलर का बनाना है एक सीधा एक उल्टा उसके बाद हमने यही रिपीट करना है तो स्लाइब में पूरा बन के फ्रेंज से इस तरह से आए गए आप इसको जैन स्वेटर में अप्लाई कर सकते हैं थैंक यू फिर मिलते एक नए वीडियो के साथ